Dear student, आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं lumped and distributed parameter system. Lumped system क्या होता है और Distributed Parameter Systems क्या होता है। उससे पहले हम एक जो पुरानी क्लासेस में हम लोगों ने देखा था, हमारी जो कहानी जिसको मैंने Vibration की कहानी बोला था, उसमें मैंने देखा कि किसी भी सिस्टम को अगर मैं देख रहा हूं, उस सिस्टम को पहले मुझे इनिशियली डिस्टर्ब करना होगा। जैसे ही मैंने उस सिस्टम को इनिशियली डिस्टर्ब किया, उसमें कुछ Vibration एग्जीक्यूट्स होंगे, उसको मुझे देखना है, या मोशन जो एग्जीक्यूट होंगे वो देखना है और उसे बोलना है क्या ये Vibration है या नहीं। अब जो पैरामीटर्स हैं किसी भी फिजिकल सिस्टम के, वो प्रॉपर्टीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सिस्टम। मैंने बोला कि किसी भी सिस्टम के जो पैरामीटर्स हैं वो एक तरीके की सिस्टम की प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन कर रहे हैं। जैसे मैंने बोला मास, ठीक है, मास अगर बोला तो ये इनहेरेंट है, हर एक फिजिकल सिस्टम के पास कुछ ना कुछ मास होता है। मैंने बोला एक स्टिफनेस प्रॉपर्टी है, स्टिफनेस इज द प्रॉपर्टी जिसमें मैंने इस पर्टिकुलर मास पे या इस ऑब्जेक्ट पे एक लोड लगाया, जैसे ही मैंने इस पे लोड लगाया यहां तक इसका शेप इलोंगेट कर दिया, इतना इसको मैंने बढ़ा दिया, मान लो यहां पर था यहां तक आया, इतना इलोंगेट कर दिया। अब जैसे ही मैंने इसको छोड़ा तो ये वापस अपने ओरिजिनल शेप को अगर रिगेन या रिटेन कर लेता है तो मैं बोलूंगा कि ये इसकी इलास्टिक लिमिट में ही इसने काम किया, जो फोर्स मैंने लगाया वो विद इन द इलास्टिक लिमिट था। तो इलास्टिसिटी वो प्रॉपर्टी है किसी भी मटेरियल की जो उस मटेरियल के शेप में अगर कोई चेंज आ रहा है तो वो वापस उस शेप को अपने रिगेन या रिटेन कर लेता है ओरिजिनल शेप में। अगर नहीं कर पा रहा है तो मैं ये बोल रहा हूं कि ये that component comes under comes into plastic state, और उस प्लास्टिक स्टेट में पहुंचने के बाद मैं ये कंपोनेंट को पहले जैसा कंपोनेंट नहीं बोल पाऊंगा। तो पूरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मैं जितनी भी काम कर रहा हूं वो with in the elastic limit होता है। तो यहाँ पर आपने दो प्रॉपर्टीज देख ली है, एक देख लिया मास जो कि इनहेरेंट है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स और प्रॉपर्टी रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये पैरामीटर्स, और एक बोल दिया मैंने स्प्रिंग। स्प्रिंग इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि spring is the best representation of the property stiffness.
तो जब भी मैं किसी vibratory सिस्टम को फिजिकल सिस्टम में कन्वर्ट करूंगा या किसी ऐसे सिस्टम को हमारे मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अकॉर्डिंग टू अस अगर मैं किसी भी सिस्टम को vibratory सिस्टम में देखना चाहूंगा तो मुझे मास ढूंढना है उसका जो कि हो गई, और उसकी वो जो प्रॉपर्टी है दैट इज स्टिफनेस, उसको एक स्प्रिंग के इक्विवेलेंट स्प्रिंग से रिप्रेजेंट करूंगा, that represents the property stiffness. ठीक है, अब जब भी मैं बात कर रहा हूं कि जो रियल सिस्टम है, जो भी फिजिकल सिस्टम है, ये कंटिन्यूअस सिस्टम होते हैं और इनके जो पैरामीटर हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। हम पढ़ रहे हैं lumped एंड डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर। तो आपने पैरामीटर समझ लिए जो कि फिजिकल प्रॉपर्टी होती है। अब हम समझ रहे हैं कि जो रियल सिस्टम है दे आर कंटिन्यूअस सिस्टम और इनके जो पैरामीटर्स हैं ये डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। बट ये बहुत से केसेस में it is possible to replace that such a system जो, जो कि एक डिस्क्री, जो कि एक कंटिन्यूअस सिस्टम है और डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम है, इनको lumped यानी डिस्क्रीट पैरामीटर्स में कन्वर्ट करना। मैंने क्या बोला, जो भी रियल सिस्टम्स हैं ये कंटिन्यूअस सिस्टम्स होते हैं और इनके जो पैरामीटर्स जो कि प्रॉपर्टीज है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होती हैं। बहुत अच्छी बात है, इतनी समझ में आ गया मुझे। इसके बाद मैंने क्या किया, मैं जितने भी बहुत से केसेस, हर एक केस की बात नहीं कर रहा हूं, but for our study point of view सभी केसेस को या मैक्सिमम केसेस को जो कि रियल और रियल है यानी कंटिन्यूअस है, जिनके पैरामीटर डिस्ट्रीब्यूटेड है, उन्हें मैं एक इक्विवेलेंट या उन्हें कन्वर्ट कर दूं lumped systems में। तो lumped is just a discrete parameter system. Discrete बता सकूं कि भैया इतने स्प्रिंग इतने मास है, without caring the appreciable errors. मतलब ऐसा नहीं है, क्योंकि देखो जब भी किसी रियल सिस्टम को आप अपने हिसाब से डिस्क्रीट या लम्प सिस्टम में कन्वर्ट करोगे, there is some errors but they are not the appreciable, बहुत ज्यादा नहीं होते हैं, तो we can bear that amount of errors also. So this is all about, this is the things for your distributed और लम्प सिस्टम। सो जो भी रियल सिस्टम है ये नंबर ऑफ स्प्रिंग मासेस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, सारी प्रॉपर्टीज मास स्टिफनेस की, तो हम क्या करते हैं उसे lumped में कन्वर्ट करते हैं, जो कि एक डिस्क्रीट सिस्टम है, उसमें जो पैरामीटर्स है वो एक फिक्स टाइप की प्रॉपर्टीज हैं, डिस्क्रीट पॉइंट्स पे होंगे, कुछ स्प्रिंग्स होंगे, कुछ मासेस होगी, कुछ फोर्सेस होंगे, हर पॉइंट पे मैं मान रहा हूं एक स्प्रिंग मास सिस्टम होगा इंडिविजुअल पॉइंट्स में। दिस इज द थिंग्स के हम एक, अ, सिस्टम को lumped सिस्टम में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद हम पैरामीटर्स ऑफ vibratory सिस्टम पढ़ेंगे, जब इसको हम lumped पैरामीटर के फॉर्म में देखेंगे। तो this is all about the lumped and distributed parameter systems. Thank you.